दोस्तों, आज आपको हम बताने वाले हैं कि EPFO का बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको आज जानकर अच्छा लगेगा और आपको एक नई जानकारी मिलेगी जो आप तक आज आज तक आपको पता नहीं होगा। ये EPFO का एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है, तो मैं आज आपको बताऊंगा इस video में। तो आपको कुछ नहीं करना, बस video के अंत तक पूरा बने रहना, video स्किप ना करना, तभी आपको पूरा प्रोसेस समझ आएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।
दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला video सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
यू ए एन और पासवर्ड और कैप्चा की मदद से साइन इन कर लेते हो तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। तो आपको मैं एक इसमें एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं जो आपके EPFO में आज तक आपको पता नहीं होगा। जब आप लॉगिन हो जाते हो तो उसके बाद में आपको यहाँ नजर आएगा ऑनलाइन सर्विसेज, तो आपको ऑनलाइन सर्विसेज पर क्लिक कर देना है। और जब हम क्लेम करते हैं तो क्लेम वाला ऑप्शन आता है, तो उसमें आपका जो नाम होता है वह आपका फादर नाम होता है, उसमें एक चेंजिंग होता है। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ father name and husband name में। तो मैं क्लेम फॉर्म इकतीस उन्नीस टेन सी और टेन डी पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया है, तो मैं आज आपको दिखा देता हूँ इसको। तो आपको यहाँ नजर आ रहा होगा, इसको मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर जो इसका नाम है मैं आपको कोशिश करता हूँ यहाँ से दिखाने की। ये, ये जो ऑप्शन होता है ये आ जाता है, इसमें हम अकाउंट नंबर डाल के हम अपना वेरीफाई पर क्लिक करके फॉर्म भर सकते हैं। अपना जो भी आपको इकतीस एडवांस निकालना है या उन्नीस फुल एंड फाइनल निकालना होता है वह आप आराम से निकाल सकते हो। तो आपको यहाँ नजर आ रहा होगा, मैं आपको कोशिश करता हूँ यहाँ से दिखाने की। तो यह जो ऑप्शन होता है इससे आप अपना इस वाले ऑप्शन में आप देखोगे तो आपको यहाँ नजर आएगा। आप देखो तो आपको यहाँ नजर आ रहा होगा फादर नेम जो भी है इधर आपको नजर आ रहा है। तो आज मैं आपको बताता हूँ, यह फादर नेम इधर दिया गया है, लेकिन इसका इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको फादर नेम दिखेगा, लेकिन यह एक हस्बैंड नेम है। लेकिन जो आप ऑनलाइन सर्विसेज पर जब क्लेम करते हो तो आपको यहाँ फादर नेम ही इधर शो होगा, ना कि इधर लिखा आएगा father name and husband name. तो आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो यह एक मतलब कि महिला का है, आप देख सकते हो जो नाम है इधर दिया गया है और इसका जो फादर नेम इधर दिया गया है ये फादर नेम नहीं है, ये हस्बैंड नेम है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका आपको पता कैसे लगेगा ये फादर नेम है या हस्बैंड नेम है। तो आपको यहाँ चले जाना है, आपको यहाँ पर व्यू का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको यहाँ पर व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ यहाँ से जूम करके, ये व्यू वाला ऑप्शन है, होम के पास व्यू लिखा हुआ है, तो व्यू पर मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया है। और आप यहाँ देख सकते हो यहाँ पर चार ऑप्शन आ जाते हैं। तो आपको यहाँ नजर आ रहा होगा profile का ऑप्शन, तो आप यहाँ से इसका पता कर सकते हो। तो मैं आपको बता देता हूँ कैसे करना है। profile पर मैंने यहाँ से क्लिक कर दिया है। आप अब आप यहाँ देख सकते हो यह इस ये मतलब खुल गया है प्रॉपर पूरा। अब इसको आप यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ इसको थोड़ा जूम करके, तो आपको यहाँ नजर आ रहा होगा इसकी profile और आपको थोड़ा सा करके ताकि आप इसको समझ सको। तो आपको यहाँ दिखा, यहाँ पर आपको ये नजर name name है वह आपको यहाँ नजर आ, और इसके बाद में आपको यहाँ नजर आ रहा होगा फीमेल है ये, और इधर लिखा गया है फादर एंड हस्बैंड name. आप देख सकते हो यहाँ पर यह क्लियर आपको पता लगता है कि फादर name हस्बैंड name है। तो इधर मतलब कि अगर आपका फादर name है तो आपको यहाँ शो हो रहा है, अगर ये हस्बैंड name है तो यहाँ पूरा प्रॉपर शो होता है। तो आपको समझ में आ रहा होगा, यहाँ से हम इसका क्लियर कर सकते हैं। लेकिन जो उसका ऑप्शन होता है ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लेम के ऑप्शन पे जाते हैं तो वहां पर ओनली फादर name ही शो होता है। मैं आपको दिखा चुका हूँ और आपको पता नहीं लगेगा इससे भी, तो आपको समझ में आ रहा होगा फादर हस्बैंड name. तो अभी ये क्लियर नहीं हो रहा, आप देख सकते हो, लेकिन इसको क्लियर करने के लिए आप देख सकते हो फादर एंड हस्बैंड name. अब ये पता नहीं लग रहा है ये क्या है, तो आपको यहाँ पर नीचे थोड़ा देखोगे तो आपको यहाँ से ये क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है रिलेशन, तो रिलेशन ये रिलेशन में यहाँ देखोगे तो यहाँ लिखा हुआ है हस्बैंड, आप देख सकते हो यहाँ पर यह क्लियर कर दिया है। तो आपको समझ में आ रहा होगा, मैं आपको क्लियर कर चुका हूँ। तो यहाँ से यह इसका एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है जो EPFO का है, जो आप यहाँ से इसका पता कर सकते हो। अब ये फादर name था या हस्बैंड name है, तो आप देख सकते हो यहाँ पर यह क्लियर हो चुका है। आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा भी हुआ है हस्बैंड name. और मैं एक बार आपको उसी ऑप्शन पे ले जाके दोबारा दिखा देता हूँ वहां पर क्या लिखा होता है। ऑनलाइन सर्विसेज क्लेम के ऑप्शन पर मैं आ गया हूं और यहाँ पर क्लेम का ऑप्शन दबाने के बाद में आप यहाँ देख सकते हो ओनली यहाँ पर लिखा हुआ है फादर name. तो आप देख सकते हो यहाँ पर यह इस फैक्ट था जो मैं आपको EPFO का आज बताया है। तो आपको ये एक जानकारी नहीं लगी, आज तक आपको पता नहीं होगा, तो ये क्लियर हो गया होगा कि आप इसका पता कैसे कर सकते हो profile में जाके। तो मैं इसको आपको प्रॉपर तरीके से समझाया है, तो उससे आपको पता लग जाएगा कि यहाँ पर जो लिखा हुआ है ये फादर name है या हस्बैंड name है। तो आशा करता हूं यह एक EPFO का इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको देखकर जानने जानकर आपको कैसा लगा होगा। तो आपको आशा करता हूं दोस्तों यह video आपको पसंद आया होगा। तो दोस्तों पसंद आए तो लाइक कर देना, अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और PF से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद।